नमस्कार साथियों, मैं Deepankar Raj आप सभी का फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं और आप सभी को आपकी आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं। आज हम Current affairs पर चर्चा करेंगे। 21 December से 2020 से 26 December 2020 तक के Current affairs पर आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। ठीक है, Current affairs 21 December 2020 से 26 December 2020 तक। ठीक है, इसकी शुरुआत करते हैं। यहाँ देखिए, Current affairs साप्ताहिक एक पंक्ति 21 December से 26 December 2020 तक। ठीक है, इसमें पहला पॉइंट है, वह राज्य सरकार जिसने कुछ शर्तों के साथ राज्य में जल्लीकट्टू कार्यक्रम के आयोजन की इजाज़त दे दी है वह है तमिलनाडु। ठीक है, आगे चलते हैं। विश्व अल्पसंख्यक दिवस जिस दिन मनाया जाता है 18 December को। 18 December को विश्व अल्पसंख्यक दिवस मनाया जाता है। अगला पॉइंट है, हाइपरसोनिक विंड टनल एसडब्ल्यूटी परीक्षण सुविधा प्राप्त करने वाला तीसरा देश जो बन गया है वह है भारत। ठीक है, हाइपरसोनिक विंड टनल एसडब्ल्यूटी परीक्षण सुविधा प्राप्त करने वाला तीसरा देश जो बन गया है वह है भारत। अगला आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है, हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए ने भारत, जापान और जिस देश के प्रधानमंत्री को लीजन ऑफ the merit से सम्मानित किया है वह है ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए ने भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्रियों को लीजन ऑफ the merit सम्मान से सम्मानित किया है। ठीक है, हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए ने भारत, जापान और जिस देश के प्रधानमंत्रियों को लीजन ऑफ the merit सम्मान से सम्मानित किया है वह है ऑस्ट्रेलिया। यानी भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्रियों को लीजन ऑफ the merit पुरस्कार से अमेरिका ने सम्मानित किया है। ठीक है, आगे चलते हैं। भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय किसान दिवस का आयोजन जिस दिन किया जाता है वह है 23 December. ठीक है, तो भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय किसान दिवस का आयोजन 23 December को किया जाता है। देखिए, 23 December को भारत के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती के अवसर पर, ठीक है, भारत के, ठीक है, तो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री, ठीक है, भारत के पूर्व प्रधानमंत्री पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती के अवसर पर, ठीक है, जयंती को किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है, किसान दिवस, किसान दिवस, ठीक है। तो भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय किसान दिवस का आयोजन जिस दिन किया जाता है तेईस दिसंबर को। तेईस दिसंबर को भारत के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती मनाई जाती है, ठीक है, और इसी जयंती को आ, किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं। अमेरिकी अमेरिकी संसद ने बहुप्रतीक्षित जितने सौ अरब डॉलर का कोरोना वायरस महामारी सहायता पैकेज कानून पारित कर दिया है, 900 अरब डॉलर का आ, कोरोना वायरस महामारी सहायता पैकेज कानून पारित कर दिया है, ठीक है। आगे चलते हैं। हाल ही में जिस देश के मंत्रिमंडल ने देश के रक्षा बजट को लगातार नौवीं बार बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है, वह है जापान। जापान ने लगातार नौवीं बार रक्षा बजट को बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है जापान के मंत्रिमंडल ने, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है, फॉर्मूला वन के जिस दिग्गज खिलाड़ी और सात बार के चैंपियन को 20 दिसंबर को बीबीसी का साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया, वह है लुइस हैमिल्टन, ठीक है। लुइस हैमिल्टन जो कि फार्मूला वन के रेस के दिग्गज खिलाड़ी हैं और सात बार के चैंपियन रह चुके हैं, को 20 दिसंबर को बीबीसी का साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है, राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित हाल ही में जिस फिल्म निर्देशक व वरिष्ठ अभिनेता का दक्षिण कोलकाता में निधन हो गया, वह है जगन्नाथ गुहा, ठीक है। राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित हाल ही में जिस फिल्म निर्देशक व वरिष्ठ अभिनेता का दक्षिण कोलकाता में निधन हो गया, वह है जगन्नाथ गुहा। आगे चलते हैं। जिस दिग्गज फिल्म अभिनेता को अमेरिका के न्यू जर्सी में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया, वह है धर्मेंद्र, ठीक है। अगला पॉइंट है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने केरल स्थित the urban cooperative bank limited पर जितने लाख रुपए का मौद्रिक जुर्माना लगाया है, वह है पचास लाख रुपए का, ठीक है। आगे चलते हैं। हाल ही में जिस देश ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लीजन ऑफ द मेरिट पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की है, वह है अमेरिका। अमेरिका ने भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, अभी हमने पहले देखा था भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया को एक साथ लीजन ऑफ द मेरिट पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की है। आगे चलते हैं।
राष्ट्रीय गणित दिवस, नेशनल मैथमेटिक्स डे, जिस दिन मनाया जाता है वह है 22 December, ठीक है। तो 22 December को जो महान गणितज्ञ थे रामानुजम, रामानुजम की जयंती के अवसर पर मनाया जाता है, ठीक है। रामानुजम, रामानुजम, ठीक है, रामानुजम के जन्म दिवस, ठीक है। तो रामानुजम जो महान गणितज्ञ हैं उनका जन्म दिवस पर, जन्म दिवस पर ये राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं। भारत ने वायुसेना की निगरानी क्षमता को में सुधार करने के लिए जितने नए airborne early warning and control plane यानी A E W and C का निर्माण करने का फैसला लिया है वह छः। यानी भारत ने वायुसेना की निगरानी क्षमता में सुधार करने के लिए छः, छः के लिए छः नए airborne early warning and control plane A E W and C का निर्माण करने का फैसला किया है। आगे चलते हैं। भारतीय मुक्केबाज अमित पंघाल ने जर्मनी के कोलोन में चल रहे मुक्केबाजी विश्व कप में दो जो पदक अपने नाम कर लिया वह है स्वर्ण पदक, ठीक है। तो भारतीय मुक्केबाज अमित पंघाल ने जर्मनी के कोल, कोलोन में चल रहे मुक्केबाजी विश्व कप में स्वर्ण पदक अपने नाम कर लिया है। आगे चलते हैं। जिस देश ने विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण किया है वह है चीन। चीन ने विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण किया है। अगला पॉइंट है, हाल ही में जिस राज्य में बंदरों के लिए एक बचाव और पुनर्वास केंद्र मंकी रिहेबिलिटेशन सेंटर की स्थापना की गई है वह है तेलंगाना, ठीक है। तो तेलंगाना में हाल ही में बंदरों के लिए एक बचाव और पुनर्वास केंद्र मंकी रिहेबिलिटेशन सेंटर की स्थापना की गई है। अगला पॉइंट है, हाल ही में जिस राज्य सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में संपत्ति और भूमि संबंधी विवादों को रोकने हेतु एक विशेष अभियान वरासत की शुरुआत की है उत्तर प्रदेश में, ठीक है। अगला पॉइंट है, भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में जिस बैंक पर लगे प्रतिबंधों को तीन महीने और आगे बढ़ा दिया है वह है पंजाब एंड महाराष्ट्र कोऑपरेटिव, ठीक है। अगला पॉइंट है, एशियाई विकास बैंक एडीबी और भारत सरकार ने जिस राज्य में आधारभूत परियोजनाओं के विकास के लिए 42 लाख डॉलर के प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं वह है त्रिपुरा, ठीक है। तो त्रिपुरा राज्य में आधारभूत परियोजनाओं के विकास के लिए 42 लाख डॉलर प्रोजेक्ट पर प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग के समझौते पर एशियाई विकास बैंक और भारत सरकार ने हस्ताक्षर किए हैं। अगला पॉइंट है, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस, नेशनल कंज्यूमर राइट डे, जिस दिन मनाया जाता है 24 December को। 24 December को राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार तीन दिवसों के बारे में हमें जानकारी मिली। 22 को बाईस को राष्ट्रीय गणित दिवस यानी वर्ल्ड यानी राष्ट्रीय नेशनल मैथमेटिक्स डे, और तेईस को राष्ट्रीय किसान दिवस और 24 को राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस, ठीक है। 22 को राष्ट्रीय गणित गणित दिवस यानी नेशनल मैथमेटिक्स डे, और तेईस को राष्ट्रीय किसान दिवस और 24 को राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं। अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय विकास वित्त निगम ने जिस देश में राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष में निवेश करने की घोषणा की है वह है भारत, ठीक है। तो अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय विकास वित्त निगम ने भारत में निवेश और अवसंरचना के कोष में निवेश करने की घोषणा की है, ठीक है। आगे चलते हैं। केंद्रीय सड़क एवं परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने जिस राज्य में आठ हजार तीन सौ इकतालीस करोड़ रुपए की लागत वाली अठारह नेशनल हाईवे परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया है वह है राजस्थान, ठीक है। राजस्थान में उन्होंने केंद्रीय सड़क एवं परिवहन राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने राजस्थान में 18 नेशनल परियोजनाओं का उद्घाटन किया है, जिनकी लागत 8,341 करोड़ रुपए आंकी गई है और यह राजस्थान में उन्होंने किया है यह उद्घाटन। आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है, जिस देश की संसद नेसेट को देश के बजट संबंधी विवाद के बाद भंग कर दिया गया, इजराइल, ठीक है। इजराइल की संसद का नाम नेसेट है और वहाँ बजट संबंधी विवाद चल रहा था, जिसके कारण इजराइल की संसद नेसेट को भंग कर दिया गया है, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है, अगले पॉइंट को देखेंगे। संयुक्त राष्ट्र महिला और जिस सरकार ने भारत के पहले जेंडर डेटा हब की स्थापना के लिए हाथ मिलाया है, केरल, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र महिला यानी संयुक्त राष्ट्र महिला आयोग या महिला परिषद ने केरल के साथ सब भारत के पहले जेंडर डेटा हब की स्थापना के लिए हाथ मिलाया है। अगला पॉइंट है, एशियाई विकास बैंक एडीबी ने पूर्वोत्तर राज्य में शहरी क्षेत्रों और पर्यटन के विकास हेतु त्रिपुरा सरकार को जितने करोड़ रुपए का ऋण देने की घोषणा की है, वह है 2100 करोड़ रुपए देने की घोषणा की है त्रिपुरा सरकार को एशियाई विकास बैंक ने, जो कि भारत सरकार और एशियाई विकास बैंक के बीच अभी एक डील हुई है, उस पर हस्ताक्षर हुए हैं, जिसके तहत एशियाई विकास बैंक त्रिपुरा सरकार को 2100 करोड़ रुपए कर्ज देगा। ठीक है, अगला पॉइंट है, उद्योग मंडल ए सी उद्योग मंडल एसोचैम के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार जिसने संभाल लिया है विनोद विनीत अग्रवाल। ठीक है, उद्योग मंडल एसोचैम के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार जिसने संभाल लिया है विनीत अग्रवाल। अगला पॉइंट है, भारत सरकार ने हाल ही में आईबीसी कोड यानी दिवाला और दिवालियापन संहिता के निलंबन को जब तक बढ़ावा दिया है मार्च 2021 तक। ठीक है, भारत सरकार ने हाल ही में आईबीसी कोड यानी दिवाला और दिवालियापन संहिता के निलंबन को मार्च 2021 तक बढ़ा दिया है। ठीक है, अगला पॉइंट है, हाल ही में भारत और जिस देश ने अपने आभासी शिखर सम्मेलन के दौरान रक्षा, पेट्रोकेमिकल और परमाणु ऊर्जा जैसे क्षेत्रों में सात समझौतों पर हस्ताक्षर किए, वह है वियतनाम। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है, गोवा मुक्ति दिवस जिस दिन मनाया जाता है वो है 19 दिसंबर को। ठीक है, गोवा मुक्ति दिवस जिस दिन मनाया जाता है 19 दिसंबर को, क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को, 19 दिसंबर 19 दिसंबर 1961 को भारतीय सेना द्वारा गोवा को पुर्तगालियों से मुक्त कराया गया था और भारत में, भारत का हिस्सा यह बना था। ऑपरेशन विजय के एक ऑपरेशन विजय भारतीय सेनाओं के द्वारा चलाया चलाया गया था, ऑपरेशन विजय। ठीक है, ऑपरेशन ऑपरेशन विजय भारतीय सेना के द्वारा चलाया गया था, जिसके तहत 1961 में गोवा व दमन दीव को पुर्तगालियों से मुक्त करा दिया गया था और पुर्तगाल गोवा भारतीय सेना द्वारा पुर्तगाली, पुर्तगालियों से गोवा को मुक्त कराने के अवसर पर 19 दिसंबर को गोवा मुक्त दिवस मनाया जाता है। ठीक है, ठीक है, गोवा मुक्त दिवस उन्नीस, उन्नीस दिसंबर को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 19 दिसंबर के दिन ही गोवा को पुर्तगालियों से भारतीय सेना द्वारा ऑपरेशन विजय के माध्यम से मुक्त कराया गया था। ठीक है, आगे चलते हैं। हिमाचल प्रदेश सरकार ने धर्म की स्वतंत्रता अधिनियम 2019 को मंजूरी दे दी है। इसके तहत जबरन धर्मांतरण पर अब जितने साल की सजा का प्रावधान किया गया है, सात साल की। ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने धर्म की स्वतंत्रता अधिनियम 2019 को मंजूरी दे दी है। इसके तहत जबरन धर्मांतरण पर सात साल की सजा का प्रावधान किया गया है। आगे चलते हैं। तमिलनाडु के ऑलराउंडर और दो आईपीएल टीमों से खेल में से खेल चुके जिस भारतीय क्रिकेटर ने हाल ही में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास का ऐलान कर दिया, वह है यो महेश। ठीक है, तमिलनाडु के ऑलराउंडर और दो आईपीएल टीमों से खेल चुके जिस भारतीय क्रिकेटर ने हाल ही में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास का ऐलान कर दिया, वो है यो महेश। आगे चलते हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जिस शहर में भारत की पहली उन्नत हाइपरसोनिक विंड टनल एचडब्ल्यूटी परीक्षण सुविधा का उद्घाटन किया है, वह है हैदराबाद। ठीक है, अगला पॉइंट है, जिस देश की राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली के मंत्रिमंडल की सिफारिश पर संसद भंग कर दी है, वह है नेपाल। ठीक है, तो नेपाल के राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली के मंत्रिमंडल की सिफारिश पर संसद भंग कर दी है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है, हाल ही में विश्व बैंक ने भारत में मौजूदा बांधों के प्रदर्शन में सुधार लाने और उनकी सुरक्षा में सुधार के लिए जितने मिलियन डॉलर की मंजूरी दी, 250 मिलियन डॉलर की मंजूरी दे दी। आगे चलते हैं।
मंत्रालय ने हरियाणा में होने वाले खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में जितने देशज स्वदेशी खेलों को शामिल करने की मंजूरी दे दी है? चार। अगला पॉइंट है, जर्मनी के कोलोन में आयोजित कोलोन विश्व कप में भारतीय मुक्केबाज ने शानदार मुक्केबाजों ने शानदार प्रदर्शन करते हुए तीन गोल्ड मेडल समेत जितने मेडल अपने नाम किए, नौ मेडल अपने नाम कर लिए हैं। ठीक है, अगला पॉइंट है, हाल ही में जिस निग, जिस निगरानी पोत को भारतीय तटरक्षा बल में शामिल कर लिया गया है, सुजीत को। ठीक है, अगला पॉइंट है, अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस, इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडेरिटी डे जिस दिन मनाया जाता है 20 दिसंबर। ठीक है, 20 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस मनाया जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं। अंतिम पॉइंट है, अमेरिकी स्पेस फोर्स ने हाल ही में अपने जवानों को नया नाम दिया है, वो नाम क्या दिया है? गार्जियंस। ठीक है, गार्जियंस नाम दिया है। तो ये थे 21 December 2020 से लेकर 26 December 2020 तक के करंट अफेयर्स। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि ये आपको अब लगभग थोड़े बहुत याद हो गए होंगे और आगे आपकी परीक्षाओं में भी ये काम आएंगे। ठीक है, देखिए इनको और आप इस वीडियो को देखिए और इन करंट अफेयर्स को नोट कर लीजिए। ठीक है, और बाकी की जानकारी मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा। ठीक है, आप मेरे चैनल को फॉलो कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक तुरंत पहुँचे। बाकी की जानकारी मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा दूंगा। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने अध्ययन को जारी रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार।